दोस्तों आफ्टर न्यू अपडेट हमारे सैमसंग डिवाइस में एक नया फीचर ऐड हुआ है, वो है Maintenance Mode. और ये फीचर आपको कौन सी सेटिंग में जाके मिलेगा और इसका काम क्या है, पूरा मैं आपको यहाँ पे डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो मेरा ध्यान से देखना। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत यूजफुल होने वाला है, तो प्लीज़ स्किप मत कीजिएगा, ध्यान से देखना आपने। तो ये फीचर आपको मिलेगा कहाँ पे? सबसे पहले तो आपने जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन में। सेटिंग वाले ऑप्शन में चले गए। सेटिंग वाले ऑप्शन में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे ना, तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा बैटरी एंड डिवाइस केयर का ऑप्शन, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। बैटरी एंड डिवाइस केयर वाले ऑप्शन में आपने क्लिक करना है। नीचे को जाएंगे तो आफ्टर न्यू अपडेट आपको Maintenance Mode का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो क्या है ये? जैसे कि आप maintenance mode protect your privacy while someone else is using your phone, such as when you are sending it for repair. हाँ, मतलब कि जब आप अपने फ़ोन को रिपेयर में देते हैं ना कहीं, या फिर किसी फ्रेंड को देते हैं, मतलब कि एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, या फिर रिपेयर करने के लिए आप फ़ोन को भेजते हैं, तो इस ऑप्शन को आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं। इससे क्या होगा, चलिए हम यहाँ पे ऑन करते हैं तो क्या होता है, चलिए देखते रहिए। हम ऑन करेंगे start restart without creating logo, ठीक है। हम यहाँ पे रिस्टार्ट यहाँ पे कर देते हैं फ़ोन को, तो हमारा फ़ोन जो है रिस्टार्ट यहाँ पे हो रहा है। चलिए देखते हैं कि क्या होता है Maintenance Mode ऑन करने के बाद। तो ये फीचर अगर आपके डिवाइस में है तो कमेंट कीजिए, अगर नहीं है तब भी आप कमेंट कर सकते हैं। तो ये फीचर आपके डिवाइस में कब आएगा, कौन सी अपडेट में मिलेगा, क्या होगा, पूरा मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो जुड़े रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। तो यहाँ पे आ रहा है creating log. This normally takes around 2 minutes. After the log is created, your phone will be restart in maintenance mode and you can safely hand over your phone for maintenance. मतलब कि क्रिएट लॉग यहाँ पे क्रिएटिंग, क्रिएट, क्रिएट हो रहे हैं और उसके बाद जो है आपका डिवाइस ऑटोमेटिकली जो है Maintenance Mode में चला जाएगा और आप ईजिली अपना फ़ोन किसी को भी दे सकते हैं जो जहाँ पर आपका डिवाइस रिपेयर होना है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा 2 मिनट लगेंगे, तो मैं वीडियो को स्किप कर देता हूँ, वरना वीडियो थोड़ा सा लंबा यहाँ पे होने जाए हो जाएगा, सॉरी। तो यहाँ पे डिवाइस यहाँ पे रिस्टार्ट हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अभी मेरा डिवाइस रिस्टार्ट हो रहा है। चलिए रिस्टार्ट होने तक यहाँ पे हम वेट करते हैं। फ़ोन यहाँ पे ऑन हो रहा है, मतलब कि रिस्टार्ट हो रहा है। चलिए देखते हैं कि अब ऑन होने के बाद क्या हमें देखने को मिलता है अपने डिवाइस में। तो हमारा फ़ोन यहाँ पे रिस्टार्ट हो चुका है, स्विचिंग टू Maintenance Mode नीचे यहाँ पे आ चुका है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं।
दोबारा से फ़ोन मेरा एकदम से बंद हो गया, शायद Maintenance Mode में स्विच हो रहा है, बंद नहीं हुआ एक्चुअली, ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग कर रहा था। तो यहाँ पे हमारा जब हम फ़ोन बिल्कुल नया परचेज़ करते हैं, जैसे मैंने नया परचेज़ किया था, उस, उस वो वाला वॉलपेपर यहाँ पे शो हो रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं हाँ थोड़ा सा यहाँ पे टाइम ले लूँगी, फर्स्ट टाइम यहाँ पे जो रीस्टार्ट बूट हुआ उसके बाद थोड़ा सा आपका हैंग मारेगा, लेकिन ओके हो गया, ठीक है, रीस्टार्ट हो गया। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारे लास्ट में, Maintenance Mode नीचे आपको शो हो रहा है, हो रहा है ना Maintenance Mode. तो ये यहाँ पे एक्टिव हो चुका है। इसके एक्टिव होने के बाद जैसे मैं डायलिंग पैड में जाऊँगा ना, तो यहाँ पे मुझे ना ही कोई कॉन्टैक्ट दिखेगा रिसेंट, ना ही मुझे अपने यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स दिखेंगे, मतलब कि बिल्कुल सेफ हो चुका है। ना ही यहाँ पे कोई एप्लीकेशन, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन दिखेगी जो मैंने इंस्टॉल करके यहाँ पे रखी हुई है। आपकी स्टॉक एप्लीकेशन ही यहाँ पे शो होंगी। गैलरी में जाते हैं तो गैलरी आपकी बिल्कुल खाली दिखेगी, मतलब आपकी वो फ़ोटो भी नहीं देख सकता आप इस Maintenance Mode को ऑन करने के बाद। तो इसे कहते हैं Maintenance Mode, मतलब कि आपका डिवाइस बिल्कुल यहाँ पे न्यू होता है ना जब खरीदते हैं उस तरह हो गया। अब अगला बंदा आपका डिवाइस रिपेयर करेगा ना, ठीक है, रिपेयर करेगा, उसके बाद जो है, अ, रिपेयर करते टाइम ना ही वो आपकी फ़ोटो देख पाएगा, ना ही आपके कॉन्टैक्ट्स, कुछ भी नहीं कर पाएगा। हाँ, फ़ोटो वगैरह क्लिक कर सकता है वो, इस तरह फ़ोटो वगैरह क्लिक कर सकता है। बाकी आपकी सेटिंग्स वगैरह बिल्कुल न्यू फ़ोन की तरह यहाँ पे हो चुकी हैं। जाएंगे सेटिंग में, आपकी जैसे न्यू फ़ोन की सेटिंग होती है ना उस तरह हो चुकी है। आपकी जो, अ, मेन सेटिंग जो आपने करके रखी हुई है वो यहाँ पे शो रही होगी। बाकी आप इजीली अपना फ़ोन रिपेयर करवा सकते हैं और यहाँ पे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन भी नहीं दिखेगी। और इसको आपने डीएक्टिवेट कैसे करना है उसके लिए आपको स्लाइड करेंगे ना, यहाँ पे your phone is maintenance mode, exit करेंगे ना, एग्जिट करने के बाद यहाँ पे एग्जिट का ऑप्शन यहाँ पे दिखता है, रीस्टार्ट, ठीक है। फिर रीस्टार्ट मांगने के बाद ये तभी आपका जो है Maintenance Mode से बाहर आएगा जब आप अपना अंगूठा यहाँ पे लगाएंगे या फिर पैटर्न लगाएंगे, अदरवाइज़ वो आपका Maintenance Mode को बंद ही नहीं कर पाएगा। जब वो बंद करना चाहेगा तो इसको ना ही आपका पैटर्न पता होगा, ना ही वो अंगूठा लगा पाएगा जो आपने रजिस्टर यहाँ पे करके रखा हुआ है। और दोस्तों ये जो फीचर है ना, ये आफ्टर न्यू अपडेट 5.1 अपडेट आने के बाद जो है मिला है, लेकिन कुछ डिवाइसेस में शायद ये फीचर नहीं है। अगर आपके डिवाइस में ये फीचर है कमेंट कर सकते हैं। बाकी अगर ये फीचर कैसे इंस्टॉल करना है, मैं इसके ऊपर कोई ट्रिक ढूंढूंगा, अगर मिलती है कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के थ्रू तो मैं ये फीचर ज़रूर डालूंगा आपके फ़ोन में। बाकी अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।